हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point. आज हम बातचीत करने जा रहे हैं Rajyakarmiyonkoaayushmankitarjpercashlessilaaj 5 लाख तक का इलाज। आज हम इसी पर चर्चा करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके, और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। Rajyakarmiyonkoaayushmankitarjpercashlessilaaj 5 लाख तक का इलाज करा सकेंगे। यूपी के 28 लाख कर्मचारी और पेंशनरों को मिलेगा कैशलेस इलाज। लखनऊ प्रदेश में पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी और कैशलेस चिकित्सा योजना लागू की जाएगी। इससे जिला जिला अस्पताल के साथ अब चिकित्सा संस्थानों और मेडिकल कॉलेजों में भी कर्मचारियों को मुफ्त इलाज मिलेगा। इसी तरह चिन्हित निजी अस्पतालों में भी आयुष्मान की तर्ज पर 5 लाख का इलाज करा सकेंगे। इससे करीब 14 लाख कर्मचारी और 16 लाख पेंशनरों को फ़ायदा मिलेगा। इससे कैबिनेट ने शुक्रवार देर शाम मंजूरी दे दी है। राज्य कर्मचारियों की ओर से लंबे समय से कैशलेस चिकित्सा योजना की मांग की जा रही है। इसे लेकर विस्तृत कार्य योजना बनाई गई। आयुष्मान योजना में शामिल लोगों को 5 लाख तक का इलाज मुफ्त दिया जाता है। इसी तर्ज पर कर्मचारियों के लिए योजना लागू किए जाने पर फैसला लिया गया है। कर्मचारी संगठनों के साथ हुई मुख्य सचिव की बैठक में भी इस पर चर्चा की गई। शुक्रवार देर शाम हुई बैठक कैबिनेट में इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। इसके तहत अब के G M U, S G P G I, Lohia संस्थान सहित सभी चिकित्सा संस्थानों एवं मेडिकल कॉलेजों में भी कर्मचारी एवं पेंशनरों को मुफ्त इलाज मिलेगा। अभी तक यह सुविधा सिर्फ जिला अस्पताल में थी। इसी तरह आयुष्मान योजना में शामिल प्राइवेट अस्पतालों में भी 5 लाख रुपए तक का उपचार मुफ्त मिलेगा। इससे अधिक बिल होने पर उसके प्रतिपूर्ति की व्यवस्था रहेगी। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री जयप्रकाश जय प्रताप सिंह ने बताया कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी और कैशलेस चिकित्सा योजना कर्मचारी एवं पेंशनर्स के लिए आधार बनेगी। इससे करीब चौदह लाख से अधिक कर्मचारी और सोलह लाख पेंशनर्स को फ़ायदा मिलेगा। योगी कैबिनेट का एक और बड़ा फैसला, यूपी के 28 लाख कर्मचारी और पेंशनरों को मिलेगा कैशलेस इलाज, बनेगा स्टेट हेल्थ कार्ड। पाँच लाख रुपए तक कैशलेस इलाज की सुविधा। लखनऊ यूपी के कर्मचारियों और पेंशनरों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराए जाने के लिए राज्य सरकार ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी और कैशलेस चिकित्सा योजना शुरू की है। इसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार सरकारी सेवक नियमावली 2016 में संशोधन के प्रस्ताव को राज्य कैबिनेट ने शनिवार को मंजूरी दे दी है। अब प्रदेश के तकरीबन 28 लाख राज्य कर्मचारियों और पेंशनरों को कैशलेस इलाज की सुविधा मिल सकेगी और राज्य कर्मचारियों को अभी तक सरकारी अस्पताल, मेडिकल कॉलेज या प्राधिकृत संविदाकृत अस्पतालों में निःशुल्क इलाज की सुविधा थी। इलाज में आने वाले खर्च की प्रतिपूर्ति राज्य सरकार द्वारा दी जाती थी, दी जाती है, मगर अब कर्मचारियों को राहत देने के लिए उन्हें कैशलेस इलाज की सुविधा उपलब्ध होगी। ऐसे में उन्हें पहले भुगतान करके फिर प्रतिपूर्ति के झंझट से मुक्ति मिल जाएगी। हालांकि कैशलेस के साथ मौजूदा व्यवस्था भी बहाल रहेगी। स्टेट हेल्थ कार्ड बनेगा। सरकारी वित्त पोषित अस्पतालों में लाभार्थियों को ज़रूरत के हिसाब से कैशलेस चिकित्सा उपलब्ध कराई जाएगी। इसकी कोई अधिकतम सीमा निर्धारित नहीं होगी। सभी कर्मचारियों का स्टेट हेल्थ कार्ड बनाया जाएगा। इसी स्टेट हेल्थ कार्ड की सहायता से लाभार्थी को निःशुल्क इलाज उपलब्ध कराया जाएगा। निजी अस्पताल में भी इलाज की सुविधा। आयुष्मान भारत के प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में संबद्ध निजी अस्पतालों में भी पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी कैशलेस चिकित्सा योजना सरकारी कर्मचारियों, सेवानिवृत्त कर्मियों तथा उनके परिवार के आश्रित सदस्यों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा उपलब्ध हो सकेगी। ऐसे निजी अस्पतालों में इलाज के खर्च की सीमा हर साल प्रति लाभार्थी परिवार पाँच लाख रुपए तक होगी। चिकित्सा शिक्षा और स्वास्थ्य विभाग में होगा कॉर्पस फंड। राज्य कर्मचारियों और पेंशनरों को कैशलेस इलाज की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए चिकित्सा शिक्षा विभाग और चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के नियंत्रण वाले अस्पतालों के लिए अलग अलग कॉर्पस फंड का प्रावधान किया जाएगा। चिकित्सा शिक्षा विभाग में यह कॉर्पस फंड 200 करोड़ और स्वास्थ्य विभाग में 100 करोड़ का होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें।
TETPOINT by Mohd yusuf Ali। धन्यवाद।